आज बात करता है हर्याना के रोतक के सर छोटू राम जी की इनका जनम 24 नावबर 1881 में जजजर हर्याना के एक छोटे से गाउंगडी सांपला में बहुत ही साधारन परिवार में हुआ था इन्हें ब्रिट्री शाषन में किसानों के हथीकारों के लिए आवाज बुलंद करने के लिए जाना जाता था वे पंजाब रांध के सम्मानित नैताओं में से ते और उन्होंने 1937 के प्रांध ये विदान सबा चिनाओ के बाद अपने विकास मंद्री के रूप में कारे किया उन्हें नैतिक सहस की मिसाल और किसानों का मसिया माना जाता था का जाता है कि सर छोटूराम बहुती साधारन जीवन जीते थे और उपनी सेलेरी का एक बड़ा हिस्सा रोतक एक स्कूल को दान कर दिया करते थे वकालत करने के साथ उन्होंने 1912 में जाट सबा का गटन की और प्रतम विश्वयुद में उन्होंने रोतक के 22,000 से ज्यादा सैनिकों को सैना में भरती करवाया 1916 में जब रोतक के कांग्रेस कमेटी का गटन हुआ तो वो इसके अध्यक्ष बने लेकिन बाद में महात्मा गांदी के सहीव गांदोलन से अहसा मत होकर इससे अलग हो गए उनका कहना था कि इससे किसानों का फाइदा नहीं था उन्होंने यूनियनिस्ट पार्टी का गटन किया और 1937 के प्रोवेंशिल असेंबली चुनाव में उनकी पार्टी को जीत मिलीती और वो विकास वर राजस्टो मंत्री बने